Hello, welcome everyone to the online learning platform of Selection Mentor. हम लोगों की जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की क्वेश्चन सीरीज चल रही है, उस सीरीज में हम लोग साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी आपके क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस के बारे में आगे हम लोग आज डिस्कशन करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप सभी लोग लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए टेलीग्राम चैनल को भी फॉलो करिए, ज्वाइन करिए और इवन सोशल नेटवर्किंग साइट्स जो हैं वहाँ पर भी इंस्टा और फेसबुक पर भी आप लोग फॉलो करिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहें। ठीक है, तो देरी न करते हुए मूव करते हैं आज के हमारे पहले प्रश्न की तरफ। तो हमारा पहला प्रश्न क्या है? The hump of the camel is made up of, यानी कि ऊंट का जो कुबड़ होता है वो किस चीज का बना होता है। जैसे कि आप सभी लोगों ने ऊंट के स्ट्रक्चर को देखा होगा कि तो जो ऊंट होता है उसकी जो पीठ होती है, पीठ के ऊपर एक हम्प होता है। ठीक है, क्लियर, कुछ इस तरीके से ये हम्प प्रेजेंट होता है जिसको कि हम लोग कुबड़ कहते हैं। और इवन हम लोग अगर एशिया में अगर आ, हम लोग साउथ वेस्टर्न एशिया के पोर्शन को देखें तो वहां पर डबल हम्प कैमल भी निवास करते हैं। एक प्रजाति ऐसी भी है जिनमें कि क्या होते हैं, डबल यानी कि दो कुबड़ उनमें उपस्थित होते हैं, डबल हम्प कैमल्स भी प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो जो ऊंट है, ऊंट का कुबड़ किस चीज का बना होता है? यहाँ पर ऑप्शन है फैट, वसा का, मसल्स, पेशियों का, ब्लड या एयर कैविटी, रक्त या वायु की गुहा होती है। तो हम लोग जानते हैं कि छोटे से हम लोगों ने पढ़ा है कि ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है, यानी कि शिप ऑफ द डेजर्ट. ठीक है, तो ऊंट लंबी दूरी तय करता है और साथ ही साथ बिना पानी और बिना खाने के वो काफी लंबी दूरी भी तय कर लेता है। तो उस समय पर सर्वाइवल के लिए जो फूड का स्टोरेज है वो कहाँ पर होता है? हम्प में ही होता है, यानी कि भोजन का जो एकत्रण है वो हम्प में होता है। जितना ज्यादा स्टोर होगा उतना ही ज्यादा उसके कुबड़ की ऊंचाई होती जाएगी, यानी कि हम्प की हाइट होती जाएगी। और जैसे जैसे ये यूटिलाइज होगा हम्प क्या होता जाएगा, धीरे धीरे लोअर डाउन होता जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर फूड का जो स्टोरेज है उसकी बॉडी में वो किसके फॉर्म में होता है? तो फैट के फॉर्म में, यानी कि वसा के रूप में होता है। तो ऊंट का जो कुबड़ है वो किसमें, वो किस चीज का बना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि फैट्स, मतलब वसा का बना होता है। और एक बार में ऊंट 30 लीटर से लेकर के 60 लीटर तक पानी आसानी से पी लेता है। ठीक है, आइए मूव करते हैं अगले प्रश्न की तरफ। How many teeths in human life developed second time, यानी कि मानव शरीर में कितने ऐसे दांत हैं जो दोबारा विकसित होते हैं, यानी कि टेम्परेरी टीथ। ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि मानव शरीर में अस्थायी दांतों की संख्या कितनी है, यानी कि टेम्परेरी टीथ्स का नंबर कितना होता है, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। ये और साथ ही साथ अगर देखा जाए।
तो नंबर ऑफ मिल्क टीथ करके यानी कि दूध के दांतों की संख्या कितनी होती है, ये भी क्वेश्चन आपका बनता है। ये तीनों क्वेश्चन एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पर मानव शरीर में कितनी दांत, कितने दांत दोबारा विकसित होते हैं, ऑप्शंस हैं चार, बारह, बीस या अट्ठाईस। तो हम लोगों ने जो किड्स का जो डेंटल फॉर्मूला होता है वो कितना होता है, two one zero two upon two one zero two, ठीक है। तो यहाँ पर मल्टीप्लाइड बाय ये ऊपरी और निचले दो, दोनों जबड़े के भाग होते हैं, तो इस आधार पर अगर देखा जाए तो बच्चों में जो दांतों की संख्या होती है वो कितनी होती है, बीस होती है, और बीस दांत जो है ये मानव में दोबारा विकसित होते हैं, जो कि गिरते भी हैं, ठीक है। तो नंबर ऑफ मिल्क टीथ या दोबारा डेवलप होने वाले जो दांतों की संख्या है वो कितनी होगी, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, यानी कि बीस दांत दोबारा निकलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, which one of the following is known as cell transportation manager, यानी कि निम्न में से किसको कोशिका का परिवहन प्रबंधक के रूप में जाना जाता है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम किसी भी सेल की बात करें, खासतौर पर एनिमल सेल में अगर देखें, यानी कि जंतु कोशिका की बात करें, तो बीच में तो हो गया न्यूक्लियस, लेकिन न्यूक्लियस के अलावा यहाँ कई सारे सेल ऑर्गेनल्स होते हैं, जैसे कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम यानी कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो राइबोसोम्स भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया भी प्रेजेंट होता है, गोल्गी बॉडीज भी प्रेजेंट होते हैं, लाइसोसोम भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, लाइसोसोम भी होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है। तो ये सभी आपके क्या है, सेल ऑर्गेनल्स होते हैं, यानी कि कोशिकांग होते हैं। और इन कोशिकांगों में से ट्रांसपोर्टेशन मैनेजर यानी कि परिवहन प्रबंधक कौन होता है, तो परिवहन प्रबंधक का मेन बेसिक मतलब है कि बाहर से यानी कि कोशिका के बाहर से अगर कोई भी चीज आएगी तो उसको पहचानेगा कौन, उसको चेक कौन करेगा कि ये कोशिका के लिए यानी कि सेल के लिए फायदेमंद है या हानिकारक है। तो जो भी चेकिंग करने का काम करेगा उसी को हम लोग कहते हैं परिवहन प्रबंधक यानी कि ट्रांसपोर्टेशन मैनेजर। और सेलुलर ट्रांसपोर्ट में जो मैनेजमेंट करता है यानी कि कोशिका में परिवहन में जो भी मदद करता है उसकी अगर बात करें तो वो आपका राइट आंसर क्या होगा, गोल्गी बॉडीज यानी कि गाल्जी काय होगी, जिसको कि traffic police of the cells भी कहा जाता है, क्योंकि कोशिका के अंदर किसी भी चीज का आवागमन होगा तो उसका एक्सपोजर हंड्रेड परसेंट है कि किससे पहले होगा, तो गोल्गी बॉडीज के ही द्वारा होगा यानी कि गाल्जी काय के ही द्वारा होगा। तो राइट आंसर होगा सी। अगला प्रश्न है हमारा, the strongest muscle of the human body is, यानी कि मानव शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशियां कौन सी होती हैं? हाथ की मांसपेशियां, जांघ की मांसपेशियां, गले की मांसपेशियां या जबड़े की मांसपेशियां।
तो हम लोग पेशियों की स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें, यानी कि इनकी क्षमता या क्षमता के अलावा अगर देखें कि इनकी मजबूती के आधार पर देखें, तो मानव शरीर में जो सबसे मजबूत पेशियां होती हैं वो होती हैं जॉज की, यानी कि जबड़े की जो पेशियां होती हैं मानव जबड़े की, ठीक है, वो आपका क्या है, it is the strongest muscle of the body, यानी कि मानव शरीर की सबसे मजबूत पेशियां होती हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि आपका जबड़े की पेशियां सबसे मजबूत होती हैं। देरी ना करते हुए मूव करते हैं अगले प्रश्न की तरफ। The bitter taste identified by which part of the tongue, यानी कि जीभ के किस भाग के द्वारा हमें तीखे स्वाद का पता चलता है। तो यहां पर ऑप्शन है आपका फ्रॉम द टिप, यानी कि आगे की नोक से, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है फ्रॉम बैक पार्ट, यानी कि पिछले भाग से। तीसरा है फ्रॉम मिडिल, मध्य भाग से, या फ्रॉम कॉर्नर्स, किनारों से। तो यहां पर अगर हम लोग टंग के स्ट्रक्चर को अगर हम लोग देखें, यानी कि जीभ की संरचना की अगर हम लोग बात करें, तो जीभ की संरचना हमारी कुछ इस तरीके से होती है, ठीक है, क्लियर। कुछ इस तरीके से हमारी टंग का स्ट्रक्चर होता है, यानी कि जीभ की संरचना होती है। और जीभ में अगर हम लोग देखें तो जो स्वीट टेस्ट है, यानी कि मीठा स्वाद है, ये हमें टिप से पता चलता है, यानी कि फ्रंट भाग से हमें कैसा पता चलता है, मीठा स्वाद पता चलता है, ठीक है, क्लियर। वहीं अगर हम लोग बात करें कि यहाँ पर हम लोगों का जो शोर टेस्ट है, खट्टा स्वाद है, खट्टा स्वाद हमें दोनों कॉर्नर से पता चलता है। सॉल्टी टेस्ट ये भी बैक साइड के कॉर्नर से पता चलता है। बिटर टेस्ट जो होता है, यानी कि तीखा स्वाद जो है, ये हमें जीभ के पिछले भाग से पता चलता है, यानी कि बैक पोर्शन से हमें क्या पता चलता है, बिटर टेस्ट हमें पता चलता है, यानी कि तीखा स्वाद पता चलता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, फ्रॉम द बैक पार्ट, यानी कि जीभ के पिछले भाग से हमें बिटर टेस्ट पता चलता है, जहां पर बिटर टेस्ट की टेस्ट बड्स यानी कि रस कलिकाएं उपस्थित होती हैं, जिनको कि हम लोग रसांकुर भी कहते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रॉम द बैक पार्ट, यानी कि ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है हमारा, the function of the pacemaker is, pacemaker का आखिर कार्य क्या होता है, ठीक है। तो ऑप्शन है आपके फॉर्मेशन ऑफ यूरिन, यानी कि मूत्र का निर्माण करना, प्रोसेस ऑफ डाइजेशन यानी कि पाचन में सहायक करना, सहायता करना, प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन यानी कि जो श्वसन की प्रक्रिया है उसको कराना, या इनिशिएट हार्ट बीट यानी कि हृदय की गति को प्रारंभ करना। तो पेसमेकर का इस्तेमाल सबसे पहले जानते हैं कि आखिर कब होता है। तो जो सीनियर सिटीजन्स होते हैं, यानी कि खास तौर पर जिनकी उम्र साठ पार हो चुकी है, उनमें इर्रेगुलर हार्ट बीट हो जाती है, यानी कि हृदय की गति क्या हो जाती है बेटा, अनियमित हो जाती है, ठीक है। हृदय की गति कैसी हो जाती है, तो अनियमित हो जाती है। और हृदय की अनियमित गति को, यानी कि जो अनकंट्रोल्ड हार्ट बीट है उसको मेंटेन करने के लिए क्या लगाया जाता है, पेस मेकर लगाया जाता है। तो इस आधार पर यहाँ पर हम लोग अगर देखें तो जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा कि हार्ट बीट से रिलेट कर रहा है, यानी कि हृदय की गति से ये संबंधित है। तो हार्ट बीट को कंट्रोल करने का काम कौन करता है, तो बेटा पेस मेकर करता है। तो इनिशिएट हार्ट बीट या इरेगुलर हार्ट बीट, अनियमित हृदय की गति को या हृदय की गति को प्रारंभ करने का काम कौन करता है, तो पेसमेकर। तो राइट आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है हमारा, in digestion process protein is converted into which of the following, यानी कि पाचन की प्रक्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किसमें बदलती है? फैट वसा में, अमीनो एसिड अमीनो अम्ल में, शुगर शर्करा में या विटामिन विटामिन में। तो हम सभी लोग जानते हैं कि प्रोटीन किस चीज से बनी होती है, तो प्रोटीन का जो बिल्डिंग ब्लॉक होता है या सूक्ष्मतम इकाई होती है वो कहा जाता है अमीनो एसिड को, यानी कि अमीनो अम्ल को प्रोटीन की क्या कहा जाता है, सूक्ष्मतम इकाई यानी कि स्मॉलेस्ट यूनिट कहा जाती है। और जब हमारे जो एंजाइम्स हैं जैसे कि पेप्सिन, रेनिन, ठीक है, इवन यहाँ पर अगर देखा जाए तो और भी एंजाइम हैं जो कि हमारे पाचक रस में उपस्थित होते हैं, तो ये प्रोटीन को किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, प्रोटीन को सिंप्लीफाई करके कन्वर्ट कर देते हैं अमीनो एसिड में, यानी कि अमीनो अम्ल में। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा कि पाचन की प्रक्रिया में प्रोटीन किसमें परिवर्तित होता है, तो राइट आंसर होगा अमीनो एसिड, यानी कि ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, Saliva helps in the digestion of which of the following, यानी कि लार निम्न में से किसके पाचन में मदद करती है। तो डाइजेशन के प्रोसेस में अगर देखा जाए तो भोजन का जो पाचन है ये प्रारंभ कहाँ से हो जाता है, यानी कि जो फूड का डाइजेशन है ये स्टार्ट कहाँ से हो जाता है, माउथ से, ठीक है। क्यों? क्योंकि माउथ में हमारी क्या प्रेजेंट होती है, सलाइवरी ग्लैंड, लार ग्रंथियां, और ये लार को स्रावित करती हैं, यानी कि सलाइवा को प्रोड्यूस करती हैं। और सलाइवा में कौन सा एंजाइम प्रेजेंट होता है, तो टाइलिन एंजाइम उपस्थित होता है। और टाइलिन एंजाइम करता क्या है, ये हमारे जो भोजन में कार्बोहाइड्रेट होता है किस फॉर्म में होता है, स्टार्च के फॉर्म में होता है, यानी कि मंड के रूप में होता है। और ये स्टार्च को किसमें कन्वर्ट करता है, तो शुगर में कन्वर्ट कर देता है, यानी कि शर्करा में परिवर्तित कर देता है। तो इसलिए जो सलाइवा है ये क्या करता है, शुगर में जैसे ही स्टार्च को कन्वर्ट करेगा वैसे ही ज्यादा देर तक चबाने के बाद भोजन हमें मीठा लगना शुरू हो जाता है। तो सलाइवा किसके पाचन में मदद करता है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, स्टार्च यानी कि मंड के पाचन में मदद करता है। अगर मान लीजिए यहां पर स्टार्च की जगह ऑप्शन में क्या दिया होता, कार्बोहाइड्रेट दिया होता, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट अगर दिया होता तो राइट आंसर क्या हो जाता, तब कार्बोहाइड्रेट हो जाता, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट जो है हमारे फूड मटेरियल में किस फॉर्म में स्टोर्ड रहता है, तो स्टार्च के ही फॉर्म में हम लोगों को मिलता है, यानी कि मंड के रूप में मिलता है, ग्रेन्स में, अनाजों से, ठीक है, इन सभी से हमें स्टार्च के ही रूप में मिलता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, स्टार्च होगा। तो A is the right answer. अगला क्वेश्चन है एंजाइम्स आर बेसिकली इज, यानी कि एंजाइम मूल रूप से क्या होते हैं, यानी कि किस चीज से बने होते हैं। ऑप्शंस हैं प्रोटीन, विटामिन, फैट, शुगर। तो आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा, अगर नहीं पढ़ा है तो सुनिए कि ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन्स, यानी कि सभी एंजाइम किससे बने होते हैं या सभी एंजाइम्स क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं, but not all proteins are enzymes, लेकिन सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं होते हैं। तो इस आधार पर अगर हम लोग देखें तो सभी एंजाइम्स हमारे क्या है, प्रोटीन है। तो एंजाइम्स किससे बने होते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा ए, यानी कि एंजाइम्स किसके बने होते हैं, तो प्रोटीन के बने होते हैं। ठीक है, तो राइट आंसर ए हो जाएगा, ऑप्शन ए। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा formation of RBC occurs by, यानी कि लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण किसके द्वारा होता है? लिवर यानी कि यकृत, हार्ट हृदय, हार्मोन्स या बोन मैरो यानी कि अस्थि मज्जा। तो लाल रक्त कणिकाओं के निर्माण की अगर हम लोग बात करें तो लाल रक्त कणिकाएं हमारे शरीर की अपूर्ण कोशिकाएं हैं। क्यों? क्योंकि इनके अंदर केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है इनमें। ठीक है, इनमें क्या नहीं होता है, न्यूक्लियस अब्सेंट होता है, यानी कि केंद्रक नहीं पाया जाता है, इसीलिए इनको क्या कहते हैं, इनकम्प्लीट सेल्स कहा जाता है, अपूर्ण कोशिका कहा जाता है। ठीक है, लाल रक्त कणिकाएं किससे बंधी होती हैं, तो हीमोग्लोबिन से बंधी होती हैं। और हीमोग्लोबिन और आरबीसी जब लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल पूरा हो जाता है, जिनका जीवन काल कितना होता है, तो 100 से 120 दिन इनका जीवन काल होता है, 100 टू 120 डेज इनका लाइफ स्पान होता है। और हीमोग्लोबिन के आधार पर अगर हम लोग देखें तो जब ये डेड हो जाएंगी तो इनको हीमोग्लोबिन और आरबीसी को, डेड आरबीसी को सेपरेट करने का काम कौन करता है, लिवर करता है। और लिवर जब सेपरेट करता है तो एक पिगमेंट बनता है जिसको हम लोग कहते हैं बिलीरुबिन। ठीक है, क्या कहते हैं पिगमेंट को, बिलीरुबिन। और यही बिलीरुबिन की वजह से हमारा जो फीशेस है यानी कि मल है, मल का जो आपका आ, कलर होता है येलो, वो इसी के कारण होता है, बिलीरुबिन के ही कारण होता है। तो लिवर में सेपरेशन होता है हीमोग्लोबिन और आरबीसी का, लेकिन इनका निर्माण नहीं होता। इनका निर्माण जो है हमारी जो बोन होती है, हड्डियां होती हैं, हड्डियों के अंदर एक फ्लूइड प्रेजेंट होता है, यानी कि एक द्रव्य उपस्थित होता है, और इस फ्लूइड को हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग कहते हैं बोन मैरो यानी कि अस्थि मज्जा। और इसमें से भी जो हमारा रेड बोन मैरो होता है यानी कि लाल अस्थि मज्जा होता है, तो रेड बोन मैरो से ही प्रोडक्शन किसका होता है? आरबीसी का। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यानी कि बोन मैरो यानी कि अस्थि मज्जा के द्वारा लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हो जाता है। और मृत आरबीसी कहां पर इकट्ठा होती हैं? तो हमारे शरीर में एक अंग प्रेजेंट होता है, एक अंग उपस्थित होता है जो कि पैंक्रियाज के पास में होता है, अग्नाशय के पास में, हेड के पोर्शन के पास होता है, जिसको हम लोग इंग्लिश में कहते हैं स्प्लीन और हिंदी में कहते हैं प्लीहा। तो जो हमारे प्लीहा है यानी कि स्प्लीन है, स्प्लीन को कहा जाता है ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी यानी कि लाल रक्त कणिकाओं का कब्रिस्तान इसको कहा जाता है स्प्लीन को। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो कई क्वेश्चंस आपके कवर हुए हैं जिनको कि हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया है, तो गौर से सुनिए और साथ ही साथ सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए वीडियोस को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा the main function of antibodies against whom, यानी कि एंटीबॉडीज यानी कि प्रतिरक्षियों का मुख्य कार्य किसके विरुद्ध होता है? एडवर्स एनवायरमेंटल कंडीशन यानी कि विपरीत पर्यावरणीय परिस्थिति के, इन्फेक्शन यानी कि किसी संक्रमण के, डेंजरस कंडीशन संकटग्रस्त अवस्था में, या डिफिशियंसी ऑफ न्यूट्रिशन यानी कि पोषक तत्व की कमी के विरुद्ध। तो किसके विरुद्ध होता है? तो हम लोग जानते हैं कि हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज यानी कि प्रतिरक्षी जो होते हैं, प्रतिरक्षी किसके विरुद्ध कार्य करते हैं? तो ये एंटीजन के विरुद्ध कार्य करते हैं, ठीक है। किसके विरुद्ध, किसके अगेंस्ट काम करेंगे? एंटीजन। और एंटीजन हम लोग किनको कहते हैं? एनी फॉरेन पार्टिकल यानी कि कोई भी बाह्य घटक जो हमारे शरीर में आएगा उसको हम लोग एंटीजन कहेंगे। और बाह्य घटक हमारे शरीर में जब भी आता है तो हम लोगों को कोई ना कोई बीमारी कॉज करता है यानी कि इन्फेक्शन यानी कि संक्रमण कॉज करता है। तो संक्रमण के विरुद्ध कौन कार्य करता है? तो प्रतिरक्षी कार्य करते हैं यानी कि एंटीबॉडी। तो इसलिए राइट आंसर आपका क्या होगा? बी ऑप्शन राइट होगा, यानी कि इन्फेक्शन यानी कि संक्रमण के विरुद्ध एंटीबॉडीज कार्य करते हैं। आइए देखते हैं कि अगला प्रश्न हमारा क्या कहलाता है। अगला प्रश्न है हमारा the purification of blood occurs by, यानी कि रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? ऑप्शंस हैं आपके वृक्क यानी कि किडनी, लंग्स फेफड़े, हार्ट हृदय या लिवर यकृत। तो रक्त के शुद्धिकरण का मतलब क्या है? तो शुद्ध रक्त को हम लोग क्या कहते हैं? ऑक्सीजनेटेड ब्लड, यानी कि जिसमें क्या प्रेजेंट हो? ऑक्सीजन प्रेजेंट हो, ठीक है। और अशुद्ध रक्त क्या कहा जाता है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी कि CO2 containing blood आपका अशुद्ध रक्त कहलाता है। तो हमारे रक्त में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज कहां पर होता है? तो इनका जो एक्सचेंज है हमारे शरीर में ये कहां पर होगा? तो हमारे शरीर में दो हमारे पार्ट उपस्थित है और इन पार्ट्स को हम लोग क्या कहते हैं? हम लोग कहते हैं बेटा लंग्स कहते हैं, यानी कि फेफड़े। तो हमारे फेफड़ों में गैसेस का एक्सचेंज यानी कि अशुद्ध रक्त किसमें परिवर्तित हो जाता है? शुद्ध रक्त। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका लंग्स यानी कि फेफड़े हो जाएगा। अब वही बात करें कि ब्लड का प्यूरिफिकेशन कहाँ पर होता है, यानी कि अगर बात करें कि रक्त का फिल्टरेशन कहाँ होता है, प्यूरिफिकेशन तो लंग्स में हो रहा है, फिल्टरेशन कहाँ हो रहा है यानी कि छनन कहाँ हो रहा है, तो ब्लड का फिल्टरेशन होता है किडनी में यानी कि वृक्क में, जिसकी वजह से वेस्ट मटेरियल यूरिन के साथ हमारी बॉडी से एलिमिनेट हो जाते हैं, यानी कि मूत्र के माध्यम से शरीर से निकल जाते हैं। तो रक्त का छनन कहाँ होगा तो किडनी में, और रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होगा तो फेफड़े में यानी कि लंग्स में होगा। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा बी। ठीक, नेक्स्ट है which organ of human body produces bile, यानी कि मानव शरीर में पित्त का निर्माण कहां पर होता है। तो पित्त के निर्माण की अगर हम लोग बात करें तो हमारा पित्त रस जो है ये पाचन की प्रक्रिया में भागीदारी निभाता है, और इस आधार पर देखें तो बाइल का जो प्रोडक्शन है यानी कि पित्त रस का जो उत्पादन है ये कहाँ से होता है, तो हमारे लिवर से होता है, यानी कि यकृत में पित्त का निर्माण होता है यानी कि उत्पादन होता है। और ये स्रावित कहाँ से होता है, तो हमारे लिवर में ही एक अंग और जुड़ा होता है और इस अंग को हम लोग क्या कहते हैं, गॉल ब्लैडर कहते हैं, यानी कि इसको कहा जाता है पित्ताशय। तो पित्ताशय से पित्त रस का स्रावण होता है, जबकि यकृत से पित्त रस का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन है the sex determination in kids facilitated by whom chromosome, यानी कि बच्चों में लिंग का निर्धारण किसके गुणसूत्र के द्वारा होता है, माता के गुणसूत्र के द्वारा, पिता के गुणसूत्र के द्वारा, दोनों माता और पिता के द्वारा, या नन ऑफ द अबव। तो फीमेल्स में जो ट्वेंटी थर्ड पेयर होता है, तेईसवीं जोड़ी होती है, वो तो एक्स और एक्स क्रोमोसोम होती है, जबकि मेल्स में क्या होता है, एक्स और वाई होता है, तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं बच्चे में, ठीक है, या किसी भी मनुष्य में। तो यहाँ पर जो लिंग निर्धारण है, देखो माता से तो एक्स क्रोमोसोम ही मिलेगा, लेकिन पिता से एक एक्स और एक वाई मिलेगा। तो अगर माता के गुणसूत्र से एक्स क्रोमोसोम मिलता है तो इसका मतलब है कि क्या हो जाएगा, लड़की हो जाएगी, और पिता से अगर वाई मिल गया तो क्या हो जाएगा, लड़का हो जाएगा। तो ये किस पर निर्भर करता है, ये पिता के गुणसूत्र पर निर्भर करता है बच्चे का लिंग निर्धारण, यानी कि option B is the right answer, यानी कि बी। ठीक है, फादर्स, पिता के गुणसूत्र पर निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन है catechu is obtained from which, यानी कि जो कत्था है ये किससे प्राप्त होता है। ऑप्शंस हैं पॉपी यानी कि पोस्ता के द्वारा, अकेसिया के द्वारा, पैरोला के द्वारा या सिनकोना के द्वारा। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो जो हमारा कैच्यू है यानी कि जो कत्था है ये अकेसिया के पेड़ से की लकड़ी से निकाला जाता है, यानी कि अकेसिया से प्राप्त होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अकेसिया कत्था। जो आप लोग देखते हैं कि बहुत से लोग जो पान का सेवन करते हैं तो पान में कत्थे का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, तो अकेसिया के पेड़ से यह निकाला जाता है। तो उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को सारे प्रश्न क्लियर होंगे, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नेक्स्ट नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ सके और अपनी प्रिपरेशन को और एडवांस बना सके। धन्यवाद।